हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं aids के बारे में। aids का पूरा नाम हम टेंथ क्लास से या नाइन्थ क्लास से जानते हैं, लेकिन फिर से एक बार डिस्कस करेंगे इसका रियल में मीनिंग क्या होता है। aids का पूरा नाम होता है बेटा एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। पूरे वर्ड को समझने की कोशिश करो। एक्वायर्ड यानी एक्वायर किया है, मतलब कहीं से गेन किया है। एक्वायर इम्यूनो मतलब इम्यूनिटी में कुछ एक्वायर किया है। क्या? इम्यूनो में डेफिशिएंसी, इम्यूनिटी में डेफिशिएंसी एक्वायर किया है। किसकी वजह से? बहुत सारे ग्रुप ऑफ वायरस की वजह से, ग्रुप ऑफ पैथोजन की वजह से हमने अपनी इम्यूनिटी में डेफिशिएंसी एक्वायर किया है। उसे हम क्या बोलते हैं बेटा? उसे हम aids बोलते हैं। तो aids का पूरा नाम क्या है? Acquired immuno deficiency syndrome. हमने बहुत सारे ग्रुप ऑफ पैथोजन की वजह से हमारी बॉडी में क्या एक्वायर किया है? हमने एक्वायर किया है बेटा क्या? डेफिशिएंसी इन इम्यूनिटी। उसे अपन क्या बोलते हैं? Immuno deficiency syndrome. अब मैं आपको यहां से चीजें थोड़ी थोड़ी क्लियर करते हुए चलता हूं, ध्यान से सुनते जाना बेटा मेरी बात। इसमें हम बातें करेंगे किसकी? aids की बात करेंगे। aids में यहाँ पे एक याद, एक बात याद रखने की, एम्स में क्वेश्चन आया था कि aids कब मनाया जाता है, मतलब aids का जो जो बेटा सिंबल होता है वो कब मनाया जाता है, वो है एक दिसंबर को। एक दिसंबर को हर साल aids दिवस के रूप में हम मनाते हैं इसे। aids किससे होता है? एचआईवी से होता है। एचआईवी से aids होता है। एचआईवी का पूरा नाम क्या है? Human immuno deficiency virus. Human में होने वाले ए, बहुत सारे ए, बहुत सारे ग्रुप ऑफ वायरस की वजह से जो इम्यूनिटी डेफिशिएंसी होती है उसे अपन एचआईवी वायरस बोलते हैं। अब एचआईवी वायरस कैसे दिखता है, इसका नेचर कैसा है, ये सारे बच्चों को जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ से हर एक पॉइंट कहीं ना कहीं एग्जाम का क्वेश्चन है, तो ध्यान से सुनते जाना। इसमें होता है बेटा double single standard, sorry single standard RNA, मतलब सिंगल स्टैंडर्ड एक आरएनए, भाई आरएनए पहले पहले ही बेटा वैसे सिंगल स्टैंडर्ड ही होता है, और उस, उसे अपन बोले एस एस आरएनए शॉर्ट में बोल देते हैं। इसे रेट्रोवायरस नाम दिया गया। अब ये रेट्रोवायरस नाम आपने सुना होगा कहां पे? मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में आपने रेट्रोवायरस का नाम सुना होगा जब आपने सेंट्रल डोगमा पढ़ा था। तो सेंट्रल डोगमा बेटा आपने क्या पढ़ा था कि एक सेल का जो डीएनए है वो उससे आरएनए बनाता है, फिर वो प्रोटीन बना देता है। लेकिन अगर कोई सेल या फिर कोई लिविंग जैसा पार्ट अगर आरएनए से डीएनए वापस बनाता है तो वो ट्रांसक्रिप्शन का उल्टा काम करता है, जिसे अपन बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, और वो मॉडिफाइड सेंट्रल डोगमा था, अगर आपको याद आया तो। उस, उसका एग्जाम्पल ही क्या है? एचआईवी वायरस, रेट्रोवायरस जिसे अपन बोलते हैं। पहली बार पेशेंट कहां पे मिला था aids का? वो मिला था यूएसए में 1981 में। और इंडिया में कब मिला था बेटा? वो इंडिया में मिला था 1986 में, चेन्नई में मिला था पहली बार aids का पेशेंट। अब ये सारे के सारे पॉइंट एग्जाम में आए हुए हैं, इसलिए मैंने सेपरेटली लिख दिए हैं। यहाँ पे ऐसी फोटो आपने कोरोना जब यहाँ पे चल रहा था इंडिया में तब ऐसी फोटो आपने देखी होगी। ऐसी फोटो क्या है, ये कौन है? यही है वो वायरस जिसकी वजह से हम पूरा जो हमारे सोसाइटी है वो बहुत ज़्यादा परेशान है और इसकी हम कोई दवाई नहीं बना सकते। अच्छा, दवाई ना बनाने के, मेडिसिन ना बनने के पीछे रीजन क्या है बेटा? मेडिसिन ना बनने के पीछे रीजन है इसका genetic material. Most of case में वायरस में जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? आरएनए। और आरएनए की जो शेप और जो स्ट्रक्चर है ना बेटा, वो हमेशा मेंटेन नहीं रहती, ये म्यूटेट कंडीशन में रहता है, मतलब इसकी इंफॉर्मेशन बदलती चली जाती है, इसलिए बेटा इसका शेप बार बार चेंज होता रहता है। इसलिए हम वायरस को पकड़ के उसको उसकी मेडिसिन अपन बना नहीं सकते, इसलिए किसी भी वायरल डिजीज की हमारे पास में मेडिसिन नहीं है। अब देखो ये वायरस जो है वो कैसे कैसे दिखता है, क्या क्या होता है इसमें। तो इसमें मैंने बहुत सारे लेयर बना रखे हैं, इन सभी लेयर की लेवलिंग को आप ध्यान से देखेंगे तो इसके अंदर दो दो मैंने लाइन खींच रखी है, ये आरएनए, ये आरएनए के साइड में मैंने ऐसे डॉट लगा रखा है, ये क्या है? ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम है जो इससे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कराएगा। मतलब रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन का मतलब क्या होता है बेटा? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है यहाँ पे, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन का मतलब यहाँ पे है, देखो नॉर्मली सेल में क्या होता है बेटा, नॉर्मली सेल में डीएनए से आरएनए बनता है, इसे अपन ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। लेकिन बेटा अगर आरएनए से डीएनए बनना शुरू हो जाए तो ये ट्रांसक्रिप्शन का उल्टा हो जाता है, जिसमें एंजाइम जो है वो काम करेगा कौन? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कराने वाला एंजाइम जो इसके पास में प्रेजेंट होता है। इसके बाद में यहाँ पे प्रोटीन की लेयर लगी होती है जिसे अपन पी ट्वेंटी फोर बोलते हैं, और इसके जस्ट बाहर में फिर से एक प्रोटीन की लेयर लगी हुई जिसे अपन पी सेवनटीन बोलते हैं, और इसके आउटर मोस्ट कवरिंग में आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे लिपिड की बाई लेयर लगी हुई है, और इस लिपिड की बाई लेयर में से यहाँ पे प्रोटीन के प्रोजेक्शन है जो यहाँ पे ग्लाइकोप्रोटीन है, और ग्लाइकोप्रोटीन 41, ग्लाइकोप्रोटीन 120, इसे अपन ग्लाइकोप्रोटीन बेटा बोल चुके हैं। ये पूरा स्ट्रक्चर जो नॉन लिविंग पार्ट है, लेकिन इसे अपन वायरस बोलते हैं। अब वायरस में यहाँ पे नाम लिखा कि HIV virus attack on CD four receptor like macrophages and T helper cell. देखो हमारी बॉडी में जो भी बेटा सेल होती है तो सेल, सेल के बारे में अगर आप जानते हो थोड़ा बहुत, तो सेल की जो आउटर मोस्ट जो लेयर होती है ना बेटा, वो कहीं ना कहीं उसमें प्रोटीन होता है, उसमें लिपिड होता है, उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। तो हर एक सेल के पास में बेटा कोई ना कोई रिसेप्टर होता है, और वो रिसेप्टर किसका बना हो सकता है? वो मोस्ट ऑफ केस में प्रोटीन, लिपिड, इन सब का बना, मोस्ट ऑफ केस में प्रोटीन का बना होता है। तो प्रोटीन के बने हुए रिसेप्टर के साथ में क्या होता है, कोई ना कोई दूसरी सेल की प्रोटीन मैच कर जाती है और वो उस सेल के साथ में अटैच हो जाती है, जुड़ जाती है। ऐसा ही बेटा यहाँ पे जो ये वायरस ने जो बाहर प्रोटीन यहाँ पे एग्जर्ट कर रखी है, बाहर जो यहाँ से सिक्रेट कर रखी है, इस प्रोटीन की वजह से वो हमारी ह्यूमन बॉडी में जो भी सेल्स है उनकी प्रोटीन के साथ में जाके अटैच हो जाती है और हमें एचआईवी का इन्फेक्शन या फिर वायरल इन्फेक्शन हमें हो जाता है। अब देखो इसके बाद में लिखा HIV virus bind with the CD four receptor with help of GP one twenty. One twenty की हेल्प से, इसकी हेल्प से हमारी बॉडी में ये सेल के साथ में अटैच हो जाता है। कौन? वायरस। और वायरस जैसे हमारी बॉडी के साथ में बेटा अटैच या फिर सेल के साथ में जैसे अटैच होता है तो आपने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन इलेवेंथ क्लास में सेकंड लास्ट पेज पे आपने एक फोटो देख, देख रखी होगी, या फिर आपने मॉलिक्यूलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस में ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट पढ़ रखे होंगे बेटा, उसमें आपने एक सेल के ऊपर वायरस का इन्फेक्शन देखा होगा, जिसमें एक वायरस जो है वो यहाँ पे बैक्टीरियोफाज का एक्सपेरिमेंट था और उसमें एक वायरस एक सेल पे आके बैठता है और अपना जेनेटिक मटेरियल उस सेल के अंदर इंट्रोड्यूस करा देता है। ऐसे हमारी बॉडी में इन्फेक्शन हो जाता है। ये मैंने यहाँ से फिर से इस वायरस का फोटो दिखा रखा है, जिसमें यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम है, प्रोटीन है, और ये अटैचमेंट वाली प्रोटीन है, जिसे अपन कौन सी प्रोटीन बोलते हैं बेटा, पी वन ट्वेंटी प्रोटीन बोलते हैं। और ये जो एनवेलप है वो किसका है, फॉस्फोलिपिड का एनवेलप है, जिसे अपन फॉस्फोलिपिड की बायोलेयर भी बोलते आ रहे हैं। ये फिर से मैंने यहाँ पे फोटो लगा रखा है, यहाँ पे देख, देख सकते हैं। और ये फोटो थोड़ा सा ज्यादा जूम करके लिया गया, गोल्डन कलर का फोटो है, लेकिन ये भी वायरस जैसा स्ट्रक्चर है। फिर है facts about H I V, you should know about it. H I V transmission किस किस से होता है? फाइव परसेंट केस में बेटा ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन से एच आई वी होता है। टेन परसेंट वो है नॉन स्टेराइल सीरिंज के यूज करने से बेटा aids होता है। उसके बाद में टेन परसेंट केस में प्रेगनेंसी के थ्रू मदर से फीटस में चला जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे aids हो जाता है। और फाइव परसेंट केस में ब्लड ट्रांसफ्यूजन, जैसे हम ब्लड बैंक में जब बेटा ब्लड डोनेट करने जाते हैं तो वहाँ पे अगर ब्लड को पूरी तरीके से प्यूरिफाई करके किसी दूसरे की बॉडी में इंजेक्ट नहीं किया गया तो उससे भी aids हो सकता है। एटी परसेंट केस में aids किससे होता है? अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल एक्टिविटी की वजह से aids होता है। ये सारे बच्चों को या फिर सारे लोगों को पता होना चाहिए कि aids का जो ट्रांसफ्यूजन है वो किस किस मोड से होता है। ये सारी बातें हमने डिस्कस करी। इसके बाद में यहाँ पे बेटा बोल रखा है कि मोड ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, ये चार पॉइंट आपको याद रखना है क्योंकि हमारी एनसीईआरटी में सीधी सीधी लाइन छाप रखी है। इन्फेक्टेड ब्लड ट्रांसफ्यूजन से कि अगर आपने ब्लड को प्रॉपर तरीके से प्यूरिफाई करके किसी पेशेंट की बॉडी में इंजेक्ट नहीं कराया तो उसकी अगर उस सेल में पहले से एचआईवी वायरस की सेल प्रेजेंट है तो वहां से बेटा aids हो सकता है। उसके बाद में मदर से फीटस में aids फैल सकता है। अनप्रोटेक्टेड सेक्स करने से मल्टीपल पार्टनर्स के साथ में, उसकी वजह से बेटा क्या होता है, aids होता है। और इन्फेक्टेड नीडल की यूज नीडल की यूज करने से या फिर बॉडी फ्लूइड को एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफ्यूज करने से भी aids हो सकता है। और नीचे जो फोटो दे रखा है बेटा यहाँ पे ये है अनप्रोटेक्टेड सेक्स की वजह से, और ये जो वेट किस करने से, ड्राई किस करने से aids नहीं होता है। इसके बाद में ब्लड का ट्रांसफ्यूजन करने से, ड्रग्स कंज्यूम करने से भी aids होता है, क्योंकि जैसे जहाँ पे बेटा बहुत सारे लोग बैठ के ड्रग्स कंज्यूम करते हैं तो वो एक, एक ही सिरिंज की हेल्प से उसकी बॉडी में डाला, फिर इसकी बॉडी में डाला, फिर, फिर उसकी बॉडी में से, सिंगल सिरिंज से बहुत सारे लोग एक साथ में ड्रग्स को अपनी बॉडी में इंजेक्ट कराते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, एक बॉडी का ब्लड दूसरी बॉडी के ब्लड के कॉन्टेक्ट में आता है, उसकी वजह से aids फैल जाता है। उसके बाद में गलत तरीके से ब्लड का ट्रांसफ्यूजन करने से, और यहाँ पे फिर से फोटो, फोटो दिखा रहा है बेटा, फीटस में मदर की बॉडी से यहाँ पे ब्लड का ट्रांसफ्यूजन हो सकता है। और यहाँ पे गलत तरीके से मेडिकल इंस्ट्रूमेंट को यूज करने से भी यहाँ पे aids फैल सकता है। और उसके बाद में बेटा यहाँ पे क्या है, ट्रांसप्लांटेशन इन इन्फेक्टेड ऑर्गन्स। अगर हम ऑर्गन्स को ट्रांसप्लांट कराते हैं तो उस ऑर्गन में अगर पहले से कोई aids के सिम्टम्स प्रेजेंट है या फिर aids के कुछ पैथोजन प्रेजेंट है, उसकी वजह से भी क्या हो सकता है बेटा, aids हो सकता है। कॉमन सिम्टम्स के केस में आपको थोड़ी थोड़ी बातें पता होनी चाहिए कि अगर आपको आपकी बॉडी में aids है तो आपके क्या क्या सिम्टम्स होते होंगे। तो कॉमन सिम्टम्स के बारे में मैं बेटा आपको छोटी छोटी बातें बताता हूँ। अगर आपके मसल्स में चलते चलते ही थोड़ा थोड़ा पेन होता है, इसका मतलब aids के सिम्टम है। अच्छा, ऐसा कुछ होता है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपकी बॉडी में aids है, लेकिन ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो कॉमन सिम्टम्स हो सकते हैं। मसल में एक मतलब पेन होता है, चिल, अगर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है, बार बार बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है तो aids हो सकता है। माउथ में बार बार अल्सर बनते हैं तब भी aids हो सकता है। फीवर अगर कंटिन्यू रहता है तब भी aids का सिम्टम है। अगर आपका गला थोड़ा थोड़ा थोड़े दिन बाद में फिर से खराब हो जाता है, थ्रोट सोर बन जाता है, उसकी वजह से भी aids हो सकता है। फटीग, अगर आपको थकान रहती है कि आप चलते रहते हैं, थोड़ी देर में थक जाते हैं, थोड़ा सा पैदल चलते ही फिर थक जाते हैं, फिर बैठ जाते हैं, तो हो सकता है आपको aids हो। उसके बाद में बेटा यहाँ पे नाइट स्वेटिंग, अगर आपको रात में बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो भी aids हो सकता है। इसके बाद में बेटा अगर आपके लिम्फेटिक सिस्टम में कहीं ना कहीं बार बार स्वेलिंग आती है, जो आपके जॉइंट्स होते हैं बॉडी में, उनमें अगर आपको बार बार स्वेलिंग आती है तब भी aids हो सकता है। लास्ट में स्किन पर रेड रेड पैचेज बन, बने बने रहते हैं बॉडी पे, तब भी aids का सिम्टम्स आपकी बॉडी में बना हो सकता है। तो ऐसे कुछ सिम्टम्स होते हैं बेटा जिसकी वजह से आप ऐसे पता कर सकते हैं कि हाँ aids हो सकता है ऐसा केस में। इसके बाद में एचआईवी इन्फेक्शन जो बेटा कैसे होता है, जैसे ये वायरस है, ये वायरस है और ये हमारी बॉडी की एक सेल है, तो हमारी बॉडी के साथ में सेल कैसे अटैच होती है, इन्फेक्शन फैलता कैसे रियल में, तो ये वायरस कहीं ना कहीं, ये वायरस हमारी बॉडी के कॉन्टेक्ट में कैसे आएगा, क्योंकि हमारी बॉडी की जो सेल है बेटा उसके बाहर कौन सा रिसेप्टर लगा हुआ है, सी डी फोर रिसेप्टर। अब ये सी डी फोर रिसेप्टर के साथ में इस वायरस की जो आउटर मोस्ट कवरिंग में जो बेटा ग्लाइकोप्रोटीन लगी यहाँ पे जी पी वन ट्वेंटी इसके साथ में आके ऐसे बैठ जाती है। जैसे मैं यहाँ पे बैठा के दिखा देता हूँ, ये बेटा जी पी वन ट्वेंटी प्रोटीन है और इसके यहाँ पे वायरस है, तो ये यहाँ पे आके फिट हो जाता है। तो वन ट्वेंटी, जी पी वन ट्वेंटी और सी डी फोर रिसेप्टर एक दूसरे से अटैच होते हैं। वैसे क्या होता है बेटा, ये वायरस अपने जेनेटिक मटेरियल को हमारी सेल के अंदर इंजेक्ट कर देता है। अब बताओ आरएनए हमारी बॉडी में डायरेक्टली ट्रांसलेशन नहीं कर सकता, मतलब वायरल प्रोटीन नहीं बना सकता, तो करता क्या फिर वो वो पहले बेटा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से क्या बनाता है वो, पहले ये आरएनए बेटा ये किसका जेनेटिक मटेरियल है, वायरस का, और ये आरएनए से क्या बनाता है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए बनाता है।
डबल स्टैंडर्ड डीएनए क्यों बनाता है? क्योंकि हमारी बॉडी में जितनी भी सेल्स है उन सब में डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है। तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए, अब डीएनए डीएनए से थोड़ी नफरत कम करता है, इसलिए डीएनए डीएनए के साथ में चिपक जाता है। अब बेटा डीएनए डीएनए के साथ में चिपक गया तो फिर वो डीएनए से क्या बनाएगा? वो आरएनए बनाएगा। अब मुझे बताओ, जब एक आरएनए अपनी सेल, जब डीएनए से आरएनए बनाई रही है तो जो दूसरा जो डीएनए चिपका उसकी वजह से भी बेटा अपनी बॉडी में आरएनए बनेगा, और आरएनए आगे चल के क्या बनवाता है बेटा जी? आगे चल के आरएनए बनाता है प्रोटीन, और प्रोटीन जो है वो इस आरएनए की वजह से तो बनेगी ही बनेगी, लेकिन जो वायरल आरएनए आया था उसकी वजह से भी वो प्रोटीन बनेगी। और ये प्रोटीन कैसी होती है बेटा जी? ये प्रोटीन होती है वायरल प्रोटीन, और ये हमारी बॉडी में इतना ज़्यादा इन्फेक्शन करेगा कि हमारी बॉडी की पूरी मेटाबॉलिज्म को डिस्टर्ब कर देगा, हमारी मैक्रोफेजेस सेल को डैमेज कर देगा, जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी में बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी आ जाएगी। अब देखो यहाँ पे फिर से मैंने डायग्राम बना रखा है कि ये वायरस आया, ये सेल है, इसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन हुआ, अपनी बॉडी के न्यूक्लियस में डीएनए के साथ में जाके चिपक गया, इसने वायरल आरएनए बनाया, ये आरएनए अपनी सेल से बाहर निकलता है, पूरी बॉडी में स्प्रेड हो जाता है, तो हमारी डब्ल्यूबीसी सेल, मैक्रोफेजेस सेल, lymphocyte cell सबको खत्म करता है। हमारी बॉडी की बेटा सेल, लिम्फोसाइट सेल, जो मैक्रोफेजेस सेल है उनको खत्म करेगा, तो बाहर वाले जो फॉरेन पार्टिकल्स हमारी बॉडी में एंटर करते हैं उनसे लड़ेगा कौन? और उनसे हम लड़ नहीं पाएंगे, मतलब हमारी इम्यूनिटी में डेफिशिएंसी आ गई है, तो group of virus, group of pathogen हमारी बॉडी पे अटैक कर देंगे और उसकी वजह से एक पर्सन की डेथ हो सकती है बेटा। इसके बाद में लास्ट में यहाँ पे बात की गई कि एचआईवी में होता क्या है। एचआईवी में टी फोर लिम्फोसाइट सेल को किल करता है, इसकी वजह से क्या होता है, एचआईवी में इसकी वजह से लिम्फोसाइट सेल में क्या आता है, नंबर में डिक्रीजनेस आता है, जिससे क्या होता है, इम्यून सिस्टम क्या हो जाता है, वीक हो जाता है। अब इम्यून सिस्टम वीक होता है तो हमारी बॉडी बाहरी पैथोजन से, फॉरेन पार्टिकल से लड़ाई नहीं कर पाती, फाइटिंग नहीं कर पाती है। फिर फुल ब्लोन aids के केस में क्या होता है भाई, पूरी तरीके से आपकी बॉडी में aids फैल गया है, एचआईवी वायरस का इन्फेक्शन फैल गया है, तो आपकी बॉडी में जो टी लिम्फोसाइट सेल है उसका नंबर जो मेनली किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है बेटा, वो एंटीबॉडी बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो मेमोरी सेल बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो उस केस में होगा क्या, आपके ब्लड में पर एम एम क्यूब में 200 लिम्फोसाइट सेल ही रह जाएगी, जो कि बहुत ज़्यादा कम होती है, इम्यूनिटी वेरी वीक हो जाएगी और इसकी वजह से हमारी बॉडी हर एक फॉरेन पार्टिकल के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बन जाती है। और इससे क्या होता है, अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन कोज हो जाता है हमारी बॉडी में, कोई भी पैथोजन आया उसकी वजह से ही हम परेशान होंगे और इससे क्या होगा बेटा, हमें डिफरेंट टाइप की डिजीज बनने लग जाएगी। तो कोई भी पर्सन आज, आज तक कोई भी पर्सन aids से नहीं मरा है, aids होने के बाद में दूसरी अपॉर्चुनिस्टिक डिजीज की वजह से मर जाता है, जैसे toxoplasmosis, tuberculosis, pneumonia, fungal pneumonia, herpes, Kaposi's sarcoma, मतलब कैंसर की वजह से पर्सन की डेथ हो जाती है। मैं कहता हूं अगर किसी की बॉडी में फुल ब्लोन aids हो गया है तो उसका, उसको कॉमन कोल्ड की वजह से भी उसकी डेथ हो सकती है, सफोकेशन से भी उसकी डेथ हो सकती है बेटा। अब देखो यहाँ पे लास्ट में बात की गई ट्रीटमेंट क्या है, तो ट्रीटमेंट हमारी एनसीईआरटी में ज़्यादा डिस्कस नहीं किया गया है, लेकिन दो चार बातें तुम्हें जरूर याद रख लेनी है। न्यूक्लियोसाइड along stop HIV के रेप्लिकेशन को रोक देता है, जो एक बेटा स्पेशल टाइप टाइप की ड्रग है जिसका यूज शुरुआती सिम्टम्स में यूज करने से क्या होता है, हमारी बॉडी कहीं ना कहीं एचआईवी वायरस के इन्फेक्शन से बच सकती है। इसके बाद मेडिसिन का नाम क्या है, क्या है बेटा? जीडोवेलिन, डाई डीऑक्सी थाइमिडीन और डीडीसी में डाई डीऑक्सी साइटिडीन और डीडीआई में डाई डीऑक्सी आइडोनोसिन, स्टूडाइन, नेवीरेपाइन इन्फेक्टेड मदर से फीटस में एचआईवी के ट्रांसमिशन को ब्लॉक करती है। एक एजेंसी है बेटा नेशनल AIDS कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, जो पूरी इंडिया में या फिर होल ओवर वर्ल्ड में कहीं ना कहीं जितने भी aids के पेशेंट है उनकी कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट में बेटा हेल्प करती है। क्या बातें आपको समझ में आई? इतनी सारी बातें अगर आपको समझ में आई है तो एनसीईआरटी के एक एक पॉइंट आपके क्लियर हो जाएंगे। प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन एम्स के हो, चाहे NEET के हो, चाहे एआईपीएमटी के हो, आप जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओगे तो सारे के सारे क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद में कर पाओगे। Okay, thank you.